Hello everyone, so last lecture में हमने respiratory system जो है उसका इन शॉर्ट में जो पाथ है वो डिस्कस किया था और अभी के लेक्चर में हम जो है वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का डिटेल पाथवे जो है वो डिस्कस करेंगे।
So what is mean by respiratory system? की जो respiratory system है ये क्या रहेगा, सिस्टम है, उसमें क्या रहेगा, ऑर्गन्स और बॉडी के पार्ट्स जो है वो इन्वॉल्व रहेंगे इन द breathing. Breathing में जो पार्ट्स इन्वॉल्व रहते हैं उनको हम respiratory system बोलते हैं। आप जब oxygen और carbon dioxide का एक्सचेंज कर रहे हैं तो आपके बॉडी के कौन से कौन से पार्ट जो है वो उसमें इन्वॉल्व होते हैं उसको हम respiratory system बोलते हैं। तो part of respiratory system involve the nose, आपको मालूम है आपका नाक जो है वो रहेगा। साइनसेस, साइनसेस तो हमने प्रॉपर सीखे, इसका प्रॉपर वीडियो मैंने बनाया है। फोर टाइप्स ऑफ साइनसेस उसमें रहते हैं। साइनसेस में cavity present in the skull, skull में जो कैविटी रहेगी वो भी इन्वॉल्व रहेगी। Then mouth आपका रहेगा, then throat उसको pharynx बोलते हैं, then voice box जिसको larynx बोलते हैं, wind pipe, trachea, diaphragm, lungs, bronchi और ब्रोंचियल ट्यूब्स और alveoli, ये जो है ये आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक रहेगा। ये नेजल कैविटी है, then ये जो है ये pharynx, इसको pharynx बोलते हैं, then ये जो है उसको larynx बोलते हैं वॉयलेट कलर का, then ये जो है लॉन्ग ट्यूब उसको trachea बोलते हैं। Trachea जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड होती है, उसको ब्रोंचीज बोलते हैं। और यहाँ पे ये जो है वो lungs यहाँ पे प्रेजेंट है। ये नीचे जो है वो डायफ्रागम, डायफ्रागम मैंने ऑलरेडी बोला है, चेस्ट और एब्डोमेन को सेपरेट करने वाला जो मसल का जो बैंड रहेगा उसको डायफ्रागम बोलते हैं। और ये ब्रोंचियोल्स रहेंगे, ब्रोंचियोल्स भी वहाँ पे इन्वॉल्व रहेंगे। First one is the nose. Nose क्या रहेगा आपका, नेजल एरिया। आपका जो nose है वो आपके respiratory system का पार्ट है। आपके एयर को वार्म करने का, फिल्टर करने का और जो डस्ट पार्टिकल है उनको बाहर फेंकने का या उनको ट्रैप करने का काम आपका nose करता है। आपका जो nose है वो आपको स्मेल जो है आपको मालूम है, नाक रहेगा तो ही आप स्मेल कर सकते हैं। उसमें जो ऑल्फैक्टरी रीजन रहता है, यहाँ पे ये जो आपको येलोइश कलर का दिख रहा है इसको ऑल्फैक्टरी बल्ब बोलते हैं और इसको ऑल्फैक्टरी रीजन बोलते हैं। इसकी वजह से आप जो है वो स्मेल डिटेक्ट कर सकते हैं। इसको ऑल्फैक्टरी नर्व्स वगैरह बोलते हैं, तो वो हम बाद में नर्व में देखेंगे। लेकिन यहाँ पे आप ये ध्यान में रखो कि nose के अंदर ऑल्फैक्टरी नर्व्स रहते हैं, इसकी वजह से आप स्मेल जो है वो डिटेक्ट कर सकते हैं। जो nose है वो आपके एयर को वार्म करने का भी काम करता है और फेस को शेप भी जो है वो प्रोवाइड हो जाता है। तो अभी आपको समझ में आया nose जो है वो कैसा प्रेजेंट रहेगा। यहाँ पे ये जो है वो nose है, nose के अंदर बहुत सारे पार्ट्स रहते हैं, उनको नेजल कैविटी बोलते हैं। नेजल कैविटी मीन्स, uh, एम्प्टी स्पेस रहता है नाक के अंदर, उसको नेजल कैविटी बोलते हैं। नाक को डिवाइड करने का जो पार्ट है उसको नेजल सेप्टम बोलते हैं। ऑलरेडी हमने ये सब चीज़ें देखी है। Then ये जो है वो कॉन्चीज बोलते हैं उनको, कॉन्चीज की वजह से आपकी जो एयर है वो वार्म होती है, इसको मिडल, इंफीरियर और सुपेरियर कॉन्चीज ऐसा बोलते हैं। देन nose के अंदर जो है वो साइनसेस भी प्रेजेंट रहते हैं। साइनसेस हमने देखा है, हल्का वेट रिड्यूस करना है ये तो उसका काम है, लेकिन एयर जो है उसको वार्म करने का काम भी जो साइनसेस है वो करता है। सो nose अभी आपको समझ में आया। nose जो है वो एक्सटर्नल nose और इंटरनल nose में डिवाइड करते हैं। बाहर से दिखने वाला जो nose है उसको एक्सटर्नल nose बोलते हैं और इंटरनल अंदर जो प्रेजेंट रहता है उसको इंटरनल nose बोलते हैं। सो nose में क्या क्या प्रेजेंट रहेगा? बोन्स रहेंगे, उसमें हेयर्स सिलिया रहती है, छोटे छोटे हेयर्स प्रेजेंट रहते हैं, इसकी वजह से डस्ट जो है वो आपके नाक में आती नहीं है। उसके अंदर में जो गैप प्रेजेंट रहता है उसको नेजल कैविटी बोलते हैं। देन नर्व सेल्स, मैंने ऑलरेडी बोला है कि ब्रेन को स्टिमुलेट करने का काम जो है नर्व सेल करती है। देन ऑल्सो साइनसेस जो है वो भी उसमें प्रेजेंट रहते हैं। सेप्टम, नाक का जो सेप्टम रहता है उसको हम नेजल सेप्टम बोलते हैं। नोस्ट्रिल्स जो दो ओपनिंग्स प्रेजेंट रहते हैं उसको नोस्ट्रिल्स बोलते हैं। ये सब चीज़ें, टर्बिनेट्स, कॉन्चीज, इसमें छोटे छोटे कॉन्चीज प्रेजेंट रहते हैं, टर्बिनेट्स प्रेजेंट रहते हैं जो एयर को मॉइस्चर करने का काम करते हैं वो भी प्रेजेंट रहते हैं nose के अंदर में। सो ये जो है आपके nose का स्ट्रक्चर है। सो nose के बाद हमको क्या देखना है? Pharynx. Pharynx is called as a pharynx को क्या बोलते हैं? throat भी बोलते हैं। नेक का मिड पार्ट, बीच का जो पार्ट रहता है उसको हम क्या बोलते हैं? pharynx बोलते हैं। Start from the bottom of skull, हमने स्कल देखा है जिसको हम खोपड़ी बोलते हैं, वहां से ये शुरू हो जाता है और अराउंड ये जो है वो तेरह सेंटीमीटर इतना लॉन्ग रहता है। सो nose के बैक साइड में यहाँ एक कैविटी रहती है, इसको नेजोफैरिंक्स, ओरोफैरिंक्स एंड लैरिंगोफैरिंक्स या हाइपोफैरिंक्स भी बोलते हैं। देन जो नाक के बैक साइड में रहता है उसको नेजोफैरिंक्स बोलते हैं। देन ओरल कैविटी या mouth के बैक साइड में रहता है उसको ओरोफैरिंक्स बोलते हैं। और जहाँ पे आपका larynx रहता है या आपका Voice box रहता है उसके ऊपर जो प्रेजेंट रहता है उसको लैरिंगोफैरिंक्स बोलते हैं। सो pharynx जो है उसको हम ग्लॉटिस ऐसा भी बोलते हैं। ये जो है वो फनेल शेप्ड रहता है और इसका जो साइज है अराउंड 4.5 इंचेस मीन्स अराउंड 13 सेंटीमीटर इतना क्या रहेगा उसका लॉन्ग जो है उसका साइज रहेगा। देन pharynx के anatomy में हमने देखा नेजल कैविटी, नाक के पीछे का पोर्शन रहता है नेजल कैविटी और उसको कनेक्ट करने का काम नेजोफैरिंक्स करता है। Oropharynx mid part of the throat connect to the oral cavity. Mouth के बैक साइड का जो पोर्शन रहेगा उसको हम ओरोफैरिंक्स बोलेंगे। खाना, पानी और जो कुछ आप सिरप्स वगैरह ले रहे हैं उसके पैसेज जो ओरोफैरिंक्स बोलते हैं। देन लैरिंगोफैरिंक्स, इसको मैंने हाइपोफैरिंक्स भी बोला था। बॉटम पार्ट रहेगा आपके throat का near to the larynx, larynx के नियर मीन्स जो आपका Voice box रहता है उसके नियर ये प्रेजेंट रहता है, रेगुलेट करता है हवा जो है वो आपके lungs तक पहुंचना, ये इसका काम रहेगा। आपका जो खाना है वो आपके इसोफेगस तक पहुंचाना या आपके फूड पाइप तक पहुंचाना, ये इसका काम रहेगा। pharynx में और क्या कंटेंट रहता है? Pharynx is called as a house of tonsil. आपके जो टॉन्सिल्स रहते हैं उसकी जो हाउस है उसका जो प्लेस है वो आपके pharynx रहता है। आपके ये जो टॉन्सिल्स है आपके डिफेंस मैकेनिज्म में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। डिफेंस मैकेनिज्म आपको मालूम होगा, आपने कुछ खाया और उसमें कुछ इन्फेक्शन रहेगा तो ये जो टॉन्सिल्स है वो फाइट करती है वो इन्फेक्शन से और उसकी वजह से उसको सूजन भी आ जाती है, उसको टॉन्सिलाइटिस ऐसा बोलते हैं। Then यूस्टेशियन ट्यूब बोलते हैं। यूस्टेशियन ट्यूब मीन्स आपके कान से एक ट्यूब जो है वो आपके throat तक आ जाती है, उसको यूस्टेशियन ट्यूब बोलते हैं। ये जो ट्यूब है वो एयर प्रेशर मेंटेन करने का काम करती है। तो अभी आपको pharynx समझ में आया, nose के बैक साइड में नेजोफैरिंक्स, ओरल कैविटी के बैक साइड में ओरोफैरिंक्स एंड larynx और pharynx के बीच में जो रहता है उसको हाइपोफैरिंक्स या लैरिंगोफैरिंक्स ऐसे बोलते हैं। तो pharynx रहता है उसका लेंथ जो है वो थर्टीन सेंटीमीटर इतना रहता है, उसको हाउस ऑफ टॉन्सिल्स भी बोलते हैं। जो pharynx रहता है वो फनेल शेप्ड प्रेजेंट रहता है। सो नेक्स्ट हमको देखना है larynx. Larynx is called as a voice box. ये जो बीच का पोर्शन है इसको क्या बोलते हैं, larynx ऐसा बोलते हैं। ये जो larynx है वो डिवाइड होता है, इसको Voice box भी बोलते हैं। ये आपके नेक के मिड सेक्शन में प्रेजेंट रहता है। इसमें एपिग्लॉटिस एंड हाइपोग्लॉटिस प्रेजेंट रहता है। तो जहाँ पे आपका pharynx खत्म होता है वहाँ पे ये जो येलोइश कलर का दिख रहा है ये larynx रहता है। larynx को हम Voice box भी बोलते हैं और इसको ग्लॉटिस ऐसा ही बोलते हैं। It is a passage for air. ये जो है वो आपके पैसेज रहेगा एयर के लिए बिटवीन क्या बोलते हैं, larynx बोलते हैं। जो larynx है वो तीन पार्ट में डिवाइड होता है, उसको sub larynx, larynx and supra larynx, ऊपर का, नीचे का और बीच का, ऐसा उसको बोलते हैं। सुप्रा मीन्स अबाउ, जो larynx के ऊपर रहता है उसको सुप्रा larynx बोलते हैं, बीच का जो है उसको ग्लॉटिस बोलते हैं और जो लास्ट है उसको सब ग्लॉटिस, ग्लॉटिस, सब ग्लॉटिस, सुप्रा ग्लॉटिस या सब larynx, सुप्रा larynx और larynx ऐसा भी उसको बोलते हैं। ये जो है वो pharynx और trachea के बीच का पार्ट रहेगा। larynx नहीं होगा तो आप बोल भी नहीं सकते थे। ये जो है ये क्या करेगा, आपके जो खाना है उसको आपके wind pipe से दूर रखने का काम करेगा। यहाँ पे प्रेजेंट रहेगा ये जो larynx है, ये जो larynx है इसके अंदर में म्यूकस मेम्ब्रेन प्रेजेंट रहेगा, connective tissue and muscles and cartilage से बना होगा। इसमें एक जो कार्टिलेज रहता है उसको हम एडम्स एप्पल बोलते हैं। जो थोड़े से हाइटेड पर्सन रहते हैं उनमें हमने देखा होगा कि इन्वर्टेड एप्पल शेप्ड यहाँ पे, अ, throat पे एक एरिया और नेक पे एरिया दिखता है, उसको एडम्स एप्पल बोलते हैं। तो ये जो फर्स्ट पार्ट है उसको Adam's apple. Second part is called as a glottis. जो सेकंड पार्ट है उसको हम बोलते हैं एपिग्लॉटिस। सो ये एपिग्लॉटिस क्या रहती है, larynx जो है वो एक प्रकार का ढक्कन ऐसा वर्क करता है। आपके wind pipe में फूड जाना नहीं चाहिए, इसके लिए एक प्रकार का कवर करने का काम जो है वो आपका larynx करता है, उसको हम इपिग्लॉटिस ऐसा बोलते हैं। larynx के टॉप पे जो है वो प्रेजेंट रहता है। आप जब खाना खाते हैं तो ये जो आपका इपिग्लॉटिस है ये क्लोज करता है आपके trachea को या आपके wind pipe को क्लोज करने का काम करता है, या आपके फूड को trachea में जाने से बचाने का काम जो है वो कौन करता है, एपिग्लॉटिस। आपने देखा होगा कि जब आप खाना खा रहे हो सडन कभी-कभी आपको क्या होता है, आपका जो खाना और फूड मटेरियल जो है वो trachea में जाता है। trachea गया तो क्या हो जाता है, आपको खांसी आ जाती है, बहुत जोर जोर से आप खांसने लगते हैं और उसको ढांसी ऐसा भी बोलते हैं। सो ये जो, अ, खांसी आ जाती है ये क्या करती है, आपके trachea को ये नहीं चाहिए, जो फूड मटेरियल है नहीं चाहिए, आपके trachea को क्या चाहिए, एयर ही चाहिए। सो ये जो फूड मटेरियल है उसको आपकी trachea, आपके lungs जो है वो पूरा बाहर निकालने में समेट जाते हैं और पूरा ये बाहर आएगा तभी आपकी खांसी जो है वो बंद हो जाती है। इसको हम ठसका ऐसा बोलते हैं, जैसे कि उसको चोकिंग, गास्पिंग या उसको ढासी ऐसा भी बोलते हैं। तो कभी-कभी खाना खाते टाइम आप कुछ दूसरा सोच रहे हो और सोच रहे हैं तो आपके दिमाग को ये समझ में नहीं आ रहा है कि अभी खाना खा रहे हैं या आप सोच रहे हैं। इसके वजह से क्या हो जाता है, आपका जो एपिग्लॉटिस है वो प्रॉपर बंद नहीं होता और ये जो एपिग्लॉटिस प्रॉपर बंद नहीं हुआ तो जो खाना है वो आपके trachea में जाता है या आपके wind pipe में जाता है। इसकी वजह से आपको ढासी जो है वो बहुत जोर शोर से आती है या आपको खांसी बहुत खाना खाते टाइम, पानी पीते टाइम कभी-कभी ये चीज़ें हो जाती हैं। देन आपका जो larynx है उसका मेन मोटो जो है वो आपका वॉइस प्रोडक्शन भी है। ये जो है ये आपके respiratory system में इंपॉर्टेंट रोल प्ले ही करता ही है। ये बीच में pharynx और trachea के बीच में एक प्रकार का कनेक्शन भी प्रोवाइड करता है, लेकिन इसका काम जो है वो वॉइस प्रोडक्शन है, इसके लिए उसको Voice box बोलते हैं। तो अभी आपको समझ में आया, larynx जो है उसको Voice box बोलते हैं। इसमें एक जो है उसका आपका थायराइड कार्टिलेज रहता है, इसको हम एडम्स एप्पल बोलते हैं, जिसके ऊपर आपका थायराइड ग्लैंड जो है वो प्रेजेंट रहता है। सेकंड इसमें एपिग्लॉटिस रहता है, ये एपिग्लॉटिस आप खाना खाते टाइम बंद करने का काम जो है वो आपका ब्रेन करता है। देन थर्ड वन इसमें इसको Voice box बोलते हैं क्योंकि इसमें जो है वो वोकल कॉर्ड प्रेजेंट रहती है, इसकी वजह से आपका जो वॉइस है और आप गाना गा सकते हैं, बोल सकते हैं, ये सब चीज़ें कर सकते हैं। और जब ये larynx नहीं रहता तो आपके pharynx और trachea में कनेक्शन भी नहीं रहता था। So next is the trachea. Trachea is called as a wind pipe. जो trachea है उसको wind pipe बोलते हैं। सो यहाँ पे ये जो दिख रहे हैं ये, ये क्या है आपकी trachea है। trachea, larynx और bronchi, इसके बीच की ये लॉन्ग ट्यूब जो है उसको trachea बोलते हैं। It is the main airway to the lungs. ये जो है वो मेन एयरवे है आपके lungs का, अराउंड 12 सेंटीमीटर लॉन्ग। ये जो है अराउंड कितना रहती है, 12 सेंटीमीटर इतनी लॉन्ग रहती है और 2.5 सेंटीमीटर इसका डायमीटर रहता है। जो trachea है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है, उसको राइट bronchi और लेफ्ट bronchi बोलती है। यहाँ पे ये जो trachea है ये दो पार्ट में डिवाइड होती है, एक जो है वो राइट साइड को जाती है और दूसरा जो है वो लेफ्ट साइड आती है।
और ये जो पॉइंट है उसको कराइना ऐसा बोलते हैं। जो trachea एक पॉइंट को डिवाइड होती है उसको कराइना ऐसा बोलती है। और ये जो trachea है ये स्टार्ट होती है at the level of thoracic vertebra. ये जो trachea है वो राउंड क्या रहती है आपके थोरेसिक या डॉर्सल, जहां हमने स्पाइन का वीडियो देखा था उसमें हमने देखा है कि जो पीठ के पोर्शन है उसमें थोरेसिक या डॉर्सल बोलते हैं, उसके वर्टिब्रा से आपकी trachea जो है वो स्टार्ट होती है। और ये जो trachea है ये बनती है हायालाइन कार्टिलेज से। ये जो trachea है ये हायालाइन कार्टिलेज बोलते हैं इसको। और ये जो trachea है इनकम्प्लीट रिंग से बनती है, इसको सी शेप्ड रिंग बोलते हैं, क्योंकि पीछे के साइड के आपको इसोफेगस अटैच रहती है, इसके वजह से ये कंप्लीट रिंग जो है वो फॉर्म नहीं करती है। और ये जो trachea है ये हार्ड मटेरियल से बनी होती है, क्योंकि जब हमने इसोफेगस इन जनरल देखा तो ये क्या है आपका फूड पाइप है, और खाना आप कंटिन्यू खाते हैं क्या नहीं, जब आपको खाना खाना हो तब ये इसोफेगस एक्सपांड हो जाती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है, एक्सपांड होती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है, कम ज़्यादा ऐसा उसका साइज होता है। लेकिन हवा जो है वो आपको कंटिन्यूस लेनी पड़ती है, breathing जो है वो आपको कंटिन्यूस करना पड़ता है। बट जब ये trachea आपकी सॉफ्ट मसल से बनी होती है तो वो कोलैप्स हो जाती है या बंद होने के चांसेस रहते हैं। इसके वजह से ये जो trachea है ये हार्ड मटेरियल से बनी रहती है, उसको हायालाइन कार्टिलेज बोलते हैं। तो अभी आपको समझ में आया, trachea जो है उसको wind pipe बोलते हैं। बीच का पोर्शन जो है वो trachea कवर करती है। Trachea at the point of carina divide होती है राइट और लेफ्ट ब्रोंकस में, उसको bronchi ऐसा बोलते हैं। ये जो पॉइंट है उसको कराइना बोलते हैं। Trachea जो है वो अराउंड 12 से 15 सेंटीमीटर इतनी लंबी रहती है, उसका डायमीटर 2.5 सेंटीमीटर। तो भी आपको समझ में आया, trachea, bronchi और larynx इसके बीच का जो wind pipe है उसको trachea बोलते हैं, और वो कोलैप्स नहीं होती क्योंकि वो कार्टिलेज से बनी होती है। दोनों lungs में एक एक ऐसे bronchi जो है वो एंटर करती है। जो bronchi है वो छोटे छोटे ब्रोंचीज में अगेन स्मॉल, इसको सेकेंडरी bronchi, टर्शियरी bronchi ऐसे उसमें डिवाइड हो जाते हैं। और ये जो ब्रोंचीज है उसके एंड में एक सैक प्रेजेंट रहती है, उसको alveolar सैक बोलते हैं। और main function of trachea is transport air. हमको मालूम है कि trachea जो है वो मेन wind pipe करके काम करती है, तो ऑब्वियसली उसका काम रहेगा breathing के टाइम जो है एयर इन आउट करना। ये जो trachea है ये क्या करती है, आपकी जो एयर है उसको मॉइस्चर करती है, वार्म करती है, और जो फॉरेन पार्टिकल्स है जो आपके mouth से और nose से एंटर किए उसको ट्रैप करने का काम भी कौन करती है, trachea करती है। सो, अभी हमने देखा कि trachea क्या है, लॉन्ग है, सब wind pipe है, इसको trachea बोलते हैं। और उसको जो है वो हमने राइट और लेफ्ट bronchi में डिवाइड किया है, उसको प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी bronchi बोलते हैं। और एट द एंड ये bronchi के ब्रोंचुअल्स प्रेजेंट रहते हैं। ये जो है ये इसको कार्डियक नॉच बोलते हैं। क्यों कार्डियक नॉच बोलते हैं?
इस पे हार्ट प्रेजेंट रहता है, इसमें हार्ट रहता है, कार्डियक मीन्स हार्ट, सो इसके वजह से इसको कार्डियक नॉच बोलते हैं। तो ब्रांचेस है, इसको हम डिवाइड करते हैं। तो ब्रांची रहती है वो आपकी trachea को lungs से कनेक्ट करने का काम करते हैं। bronchi जो है उसको प्लूरल फॉर्म बोलते हैं, ब्रोंकस, ब्रोंकस बोलते हैं इसको, लेफ्ट ब्रोंकस उसको बोलेंगे, एक को है तो ब्रोंकस बोलेंगे, दो रहेंगे तो उसको bronchi बोलेंगे। जो bronchi है वो आपके एसेंशियल पार्ट है, इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके respiratory system. आप जब सांस लेते हैं तब आपका lungs एक्सपांड होते हैं, तभी आपके ब्रोंचीज जो है वो आपके पूरे lungs में जो oxygen है उसको सर्कुलेट करने का काम आपके ब्रांचेस करते हैं। ब्रांचेस में आप bronchi जो है उसको हम bronchial tree में डिवाइड करते हैं। Bronchis are the part of bronchial tree. Tracheobronchial tree इसको बोलते हैं। Tracheobronchial tree include trachea, start होता है वो trachea से, bronchi एंड ब्रोंचुअल्स। इसमें क्या रहेगा, trachea रहेगा, ब्रांचेस रहेगा एंड ब्रोंचुअल्स भी रहेंगे। इसमें छोटे छोटे पार्ट जो है उसको ब्रोंचुअल्स बोलते हैं। ये ब्रांचेस आपको समझ में आया? Bronchi, primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi. ये inverted tree like structure दिखता है, इसके लिए उसको ट्रचियोब्रांचियल ट्री बोलते हैं। उल्टा ट्री ऐसा उसका नेचर रहता है। इसमें trachea, bronchi और ब्रोंचुअल्स जो है वो प्रेजेंट रहते हैं और एट द एंड ये जो है वो आपकी alveolar सैक्स रहेंगे। सो, अभी हमने देखा कि bronchi, primary bronchi, secondary bronchi और टर्शियरी bronchi, देन ये जो है ये ब्रोंचुअल्स, और एट द एंड यहाँ पे एक सैक प्रेजेंट रहती है, उसको alveolar सैक बोलते हैं और एयर सैक बोलते हैं। तो ये जो एयर सैक है एग्जैक्टली क्या रहती है, ब्रोंचुअल्स के एंड में प्रेजेंट रहती है। ये जो एयर है वो आपके lungs को पास आउट करने का काम जो है वो alveoli करती है। alveoli जो है वो एक्सचेंज करती है O2 और CO2 का एक्सचेंज करती है जब आप सांस लेते हैं और छोड़ते हैं। जो oxygen प्रेजेंट रहता है आपके lungs में वो ब्लड को प्रोवाइड करने का काम alveoli करते हैं, और जो ब्लड में CO2 रहता है वो CO2 बाहर फेंकने का काम भी alveoli ही करते हैं। आपके lungs में 480 मिलियन इतने alveoli जो है वो प्रेजेंट रहते हैं। जो bronchi रहती है वो आपके गैसेस एक्सचेंज में इंपॉर्टेंट रोल प्लेज नहीं करती। हमने देखा trachea, trachea डिवाइड हुई, ब्रोंचीज में trachea कार्टिलेज से बनी थी, bronchi भी कार्टिलेज से बनती है, लेकिन जैसे जैसे इसका प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी bronchi में डिवाइड होता है, ये छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड होती है, तो कार्टिलेज जो है वो कम होता है और सॉफ्ट टिश्यू जो है वो ज़्यादा हो जाती है। सो जब ये एंड में आ जाती है, जब ये alveolar सैक हो जाती है, तब उसमें कार्टिलेज नहीं रहता, उसमें सिर्फ सॉफ्ट टिश्यूज प्रेजेंट रहती है। यहाँ पे ये जो एंड को है उसको हम alveolar सैक बोलते हैं। Lungs के अंदर यहाँ पे bronchi है और ब्रोंकस है, और उसमें ये ब्रोंचुअल्स में एक एयर सैक प्रेजेंट रहती है, उसको alveoli बोलते हैं। और ये जो alveoli है वो क्या करता है, जो हवा अपने अंदर ली उसमें क्या है, अभी oxygen है। लेकिन जब मैंने सर्कुलेशन बोला था, सर्कुलेशन में क्या बोला था, जो पल्मोनरी आर्टरी थ्रू ब्लड आने वाला है वो डीऑक्सीजनेटेड है, वो आपके बॉडी ने यूज किया है, उसमें oxygen नहीं है। ये जो ब्लड है ये कैपिलरी थ्रू यहाँ पे आ जाता है और ये कैपिलरी से क्या हो जाता है, आपका CO2 जो है, मीन्स उसमें CO2 ज्यादा रहेगा, CO2 जो है वो आपके lungs में जाता है और जो एयर है उसमें जो oxygen रहता है वो आपके ब्लड में मिक्स हो जाता है। अगेन ये जो कैपिलरी है वो क्या करती है, कनेक्ट होती के उसका वेन्यूल्स तैयार होता है और वेन्यूल्स की वेन तैयार होती है और उसको हम पल्मोनरी वेन बोलते हैं। जो पल्मोनरी वेन आपके लेफ्ट एट्रियम में एंटर हो जाती है और लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल से पूरे बॉडी में जो कुछ सर्कुलेशन हो जाता है वो हमने सिस्टमिक सर्कुलेशन बोला। और वो जो सर्कुलेशन है उसमें oxygen कंटेनिंग रहेगा, क्योंकि alveoli जो है वो गैसेस का एक्सचेंज करती है, CO2 यहाँ से आपके ब्लड से CO2 एब्सॉर्ब करती है और आपके ब्लड में O2 mix करती है। आप जो हवा लेते हैं उसका एंड जो है वो आपके alveoli रहेगी। आपकी जो alveoli है उसके ऊपर कैपिलरी जो है वो जो ब्लड oxygen जो ब्लड रहेगा वो आपके कैपिलरीज ने अराउंड किया होगा। पल्मोनरी आर्टरी से ये जो ब्लड है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा, oxygen मिक्स हो जाएगा और उससे पल्मोनरी वेन में मिक्स होगा। क्या रिलीज करेगी, CO2 release करेगी। हवा से जो oxygen लिया है उसको आपके ब्लड में मिक्स करने का काम कैपिलरीज करेगी। तो अभी आपको alveoli समझ में आया। जो ब्रांचीज रहती है या ट्यूब रहती है वो लाइन रहती है सिलिया से, जैसा आपका nose है उसको हेयर से, वो सिलिया से कवर होता है, जो छोटे छोटे हेयर से उससे लाइन रहती है। ये जो मोशन है वो जो मूवमेंट है वो म्यूकस कैरी करती है। आपके पूरे trachea में ये जो म्यूकस है वो स्प्रेड रहता है। ये जो है वो म्यूकस आप आइदर सॉलो करते हैं या कफ करते हैं। जो म्यूकस है वो कैच करता है डस्ट, डर्ट, जर्म्स एंड इसकी वजह से आपका जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है वो क्लीन रहता है, उसको कौन सा भी इन्फेक्शन जल्दी नहीं होता। लास्टली द lungs. अभी lungs क्या है, lungs है वो oxygen लेंगे, आपको oxygen नहीं लेंगे तो आपका फंक्शन नहीं होगा, क्योंकि oxygen क्या करता है, oxygen आपने जो फूड मटेरियल लिया है उसका ब्रेकडाउन करता है और उससे एनर्जी जो है वो क्रिएट करता है और CO2 release करता है। Lungs जो है वो क्या करते हैं, आपके carbon dioxide को बाहर छोड़ने का काम भी आपके lungs करते हैं। Lungs जो है वो पेयर्ड ऑर्गन रहते हैं, कौन शेप्ड ऑर्गन प्रेजेंट रहेंगे, स्पॉन्जी पिंकिश ग्रेइश कलर के रहते हैं। लेकिन जब बहुत पोल्यूटेड एयर रहेगी, जब आपके डेथ हो जाती है, तब आपका जो lungs देखा तो वो ब्लैकिश कलर का हो जाता है, because of polluted air आप जो है इनहेल्ड करते हैं, इसकी वजह से आपका जो चेस्ट है उसकी बहुत सारा एरिया जो है वो आपके lungs ने लिया है। सो यहाँ पे ये जो है एक राइट लंग है, एक जो है आपका लेफ्ट लंग है। यहाँ पे एक नॉच प्रेजेंट है, इसको हमने कार्डियक नॉच बोला था, इसमें हार्ट प्रेजेंट रहेगा।
ये जो lungs है ये एक मसल के ऊपर रहेगा, उसको हम डायफ्रैगम बोले हैं, और ये जो मसल बैंड है उसको डायफ्रैगम ऐसा बोला जाता है। जो चेस्ट वॉल है वो आपके रिब के, sternum, thoracic vertebra, connective tissue और इंटरकॉस्टल मसल इससे बनी होती है। इसको हम क्या बोलते हैं, चेस्ट वॉल बोलते हैं। respiration करते हैं तब आपका डायफ्रैगम और अल्सो आपकी जो इंटरकॉस्टल मसल जो दो रिब्स के बीच में रहती है उसको इंटरकॉस्टल मसल बोलते हैं, वो रिब्स की मसल भी क्या करती है, इंपॉर्टेंट रोल प्लेस करती है। देन ये जो lungs है इसको एक प्रकार का कवरिंग रहता है, उसको प्लूरा ऐसा बोलते हैं। जो प्लूरा रहता है वो विसरल प्लूरा और पैराइटल प्लूरा में डिवाइड हो जाता है। दोनों के बीच में यहाँ पे एक फ्लूइड प्रेजेंट रहता है, उसको प्लूरल फ्लूइड बोलते हैं या प्लूरल कैविटी बोलते हैं। और ये जो कैविटी है, ये कैविटी में जब पानी भर जाता है तो उसको इफ्यूजन ऐसा बोलते हैं। और ये पानी भर गया, अभी ये राइट साइड का जो है lungs का साइज क्या हुआ, कम हुआ। ऑब्वियसली ये lungs का साइज कम होने की वजह से आपको oxygen भी है वहाँ पे बहुत कम मिलेगा, और oxygen कम होने की वजह से आप ब्रीथलेस हो जाते हैं। मीन्स आपको लगता है और oxygen चाहिए तो आप बहुत जोर जोर से सांस लेते हैं, बहुत जोर जोर से सांस लेने को ब्रीथलेस ऐसा बोला जाता है। जो राइट लंग है वो आपका थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। उस राइट का जो है वो सुपेरियर, मिडल और इंफेरियर लोब में डिवाइड होता है, तो लेफ्ट का जो है वो सुपेरियर और इंफेरियर दो ही लोब में डिवाइड हो जाता है। बीच में यहाँ पे जो है वो कार्डियक नॉच प्रेजेंट रहेगा। सो, अभी आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट समझ में आया। इसमें जो है वो अपर ट्रैक जो है उसमें nose, nose में हमने देखा nose एक्सटर्नल इंटरनल nose रहेगा, ओपनिंग रहेगा, उसमें म्यूकस जो है वो प्रेजेंट रहेगा, उसमें एयर को ह्यूमिडिफाइड करने का काम करेंगे। Then nasal cavity, nasal cavity हमने देखा जो एयर जो कैविटी प्रेजेंट रहती है nose के अंदर उसको नेजल कैविटी बोलते हैं। देन साइनसेस, साइनसेस एक प्रकार की कैविटी प्रेजेंट रहती है, उसके वजह से आपकी जो एयर है वो जो है वो वार्म हो जाती है। देन हमने pharynx देखा, pharynx देन हमने ब्रॉन्चीज देखी, carina, at the point of carina जो trachea है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है, राइट और लेफ्ट bronchi. और ये जो bronchi है वो ब्रॉन्चीज प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी में। देन इसके बाद में इसको ब्रॉन्चुअल्स बोलते हैं और एट द एंड ये ब्रॉन्चुअल के यहाँ पे एक सैक प्रेजेंट रहती है, उसको alveoli सैक बोलते हैं। ये ही alveoli सैक जो है वो लास्ट डेस्टिनेशन है आपका oxygen का। हमने देखा कि oxygen जो है हमने लेते टाइम 21% लिया और छोड़ते टाइम हमने 16% छोड़ा, और carbon dioxide हम 0.4% इतना carbon dioxide हमने लिया था और छोड़ते टाइम हमने 4% इतना carbon dioxide रिलीज किया। ये जो alveoli है उसके ऊपर कैपिलरीज रहती है, वो आपके सर्कुलेटरी सिस्टम से आ जाती है। वहाँ से जो इम्प्योर ब्लड था बॉडी ने यूज़ किया हुआ उसके जो कैपिलरीज है ये यहाँ पे alveoli पे रैप हो जाती है और यहाँ का oxygen जो है वो उस कैपिलरी में मिक्स हो जाता है और उसके वेन्यूल्स फॉर्म होते हैं, वेन्यूल्स के बाद वेन्स फॉर्म होते हैं और ये जो पल्मोनरी वेन है वो आपकी एक ही वेन है जो आपका प्योर ब्लड कैरिड आउट करती है। तो अभी आपको प्रॉपर respiratory system समझ में आया। नेक्स्ट वीडियो में हम लिम्फेटिक सिस्टम देखेंगे। Thanks for watching.